SUNIL2024.
हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका Play Store है वो काम नहीं कर रहा है तो आज की इस video में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जो कि आपका Play Store बहुत ही तेज़ी से काम करने लगेगा। जैसे कि अगर आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत ही ईजिली तरीके से आप डाउनलोड कर पाएंगे, या फिर आपका Play Store है वो ओपन ही नहीं हो रहा है, या फिर आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हैं तो वहाँ पर वो पेंडिंग बता रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आज की इस video में हम सीखने वाले हैं और आपका Play Store शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो video को लाइक कर देना है और आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी के साथ में आपको Play Store को कुछ इस तरीके से यहाँ पर प्रेस करके रखना है और आपको यहाँ पर मिल जाएगा ऐप इन्फो, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ध्यान से इस सेटिंग्स को देखना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, हालांकि इसके अंदर कुछ बचता तो नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पर क्लियर कर देना है बारी बारी से। ठीक है, सबसे पहले इस वाली सेटिंग्स को आपको क्लिक करना है, उसके बाद में आपको इस सेटिंग्स को यहाँ पर क्लिक कर देना है। इससे यह है कि जो आपका पुराना डाटा था या फिर कोई भी एरर था वो यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो आपने यहाँ पर ऐप डाउनलोड किए हैं वो यहाँ पर डिलीट नहीं होंगे। ठीक है, काफ़ी लोगों के ये सवाल आए थे पिछली वीडियोस में कि भाई जो हमने इस एप्लीकेशन से जो एप्लीकेशन डाउनलोड किए हैं Play Store से, क्या वो डिलीट हो जाएंगे, क्या वो, वो चलना बंद हो जाएंगे? ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, वो बाकायदा काम करेंगे और ये भी आपका Play Store भी ठीक हो जाएगा। तो हम यहाँ से सिंपली बैक करेंगे, फिर बैक करेंगे और उसके बाद में अगर आप यहाँ से नहीं करते हैं तो आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद में आपको यहाँ पर लिख देना है ऐप इन्फो या फिर ऐप मैनेजर। ठीक है, इस तरीके से आप लिखेंगे या फिर ऐप लिस्ट, ये अलग-अलग फ़ोनों में अलग-अलग सेटिंग्स होती हैं। इसी तरीके से मैंने आपको पहले शॉर्ट तरीके से बताया था, ठीक है, ताकि आप वहीं से ही सारे काम कर पाएँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट पे सिंपली क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे ऐप लिस्ट का ऑप्शन। ठीक है, तो मेरे फ़ोन में जितने भी ऐप होंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो वो जैसे कि Play Store है, तो Play Store आप यहाँ पर देख पा रहे हैं।
उसके बाद में स्टोरेज पे जाएंगे और आप यहाँ से क्लियर कर देंगे सारे डाटा के लिए, ठीक है। दोबारा इसी के साथ मैं आपको एक बात और भी बता दूं, जैसे कि अगर आपको लग रहा है कोई एप्लीकेशन ज़्यादा एमबी का है तो वो आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं उसका डाटा, ठीक है। तो जो आपके फ़ोन की स्टोरेज है वो यहाँ पर बच जाएगी, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कैन मास्टर है और ये दिखा रहा है चार पॉइंट इक्यावन जी बी का, ठीक है। तो कहने का मतलब है ये इतने का एप्लीकेशन नहीं है और ना तो कोई होता है, ठीक है। पर हमारे फ़ोन में चलते चलते और उनके अपडेट आते जाते हैं तो यहाँ पर जो स्टोरेज है वो बढ़ती जाती है और इसी वजह से जो आपका फ़ोन है वो स्लो हो जाता है, ठीक है। तो आपको इनको यहाँ पर सीधे सीधे क्लियर कर देना है, ठीक है, अगर आप कर सको तब, ठीक है। तो इससे यह है, मैं इस एप्लीकेशन को इस चक्कर से क्लियर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसके मैंने कुछ पैसे दे रखे हैं, ठीक है। और बाकी कोई भी एप्लीकेशन लगता है तो मैं यहाँ से उसे क्लियर कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि ये एप्लीकेशन है, ठीक है, ये देख पा रहा है फ़ोटो रूम, ठीक है। तो मैं इसे सिंपली क्लियर कर दूंगा और जो इसकी स्टोरेज है वो खाली हो जाएगी। तो इससे यह है कि मेरा फ़ोन यहाँ पर फ्री हो जाएगा और वो फ़ोन सही से चलने लगेगा, ठीक है। तो आप यहाँ से इसे क्लियर कर देंगे स्टोरेज के लिए, ठीक है। तो इससे यह है कि जो आपका फ़ोन का स्टोरेज है वो यहाँ पर खाली हो जाएगा। उसके बाद में अब आप यहाँ पर Play Store को सिंपली ओपन करेंगे। तो मैं चलिए यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद जो आपकी मेल आईडी है वो यहाँ पर होगी आपके फ़ोन में, तो वो उसी से ही डायरेक्ट ये कनेक्ट हो जाएगा और ये Play Store ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पहली बार अगर आपने यहाँ पर ये इस तरीके से कर रखा है तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना है, ये काम करने लगेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं एक बार इंटरनेट अपना चेक कर लेता हूँ ऑन ऑफ कर के, ठीक है। इसे रिफ्रेश करूँगा और मेरा ये Play Store है वो एक्टिव यानी कि स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही ईजिली तरीके से जो मेरा Play Store है वो यहाँ पर शुरू हो चुका है। और उसके बाद में अगर आपका फिर भी यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है तो आपको करना क्या है, आपको अपनी प्रोफाइल पर जाना है और आपको यहाँ पर मिल जाएगा ये आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे, अकाउंट पर सिंपली क्लिक करेंगे। अकाउंट पे सिंपली क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक नई मेल बना लेना है, ठीक है। नई मेल बना लेंगे तो इससे यह है कि आपका जो भी एरर वगैरह होगा तो उस मेल पर होगा और आप यहाँ से फिर नई मेल बनाएंगे तो उसमें आपको किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आएगी। मेल किस तरीके से बनाना है इसकी आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पर कोई भी नेम दे देंगे एक्स वाई जेड, मैं सिर्फ आपको यहाँ पर बना के दिखा रहा हूँ।
ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करेंगे और डेट वगैरह जो है वो सब सिलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद में 1999, यहाँ पर आपको एक बात को ध्यान रखना है, आप 19 अगर आपकी 18 साल से कम है तो आप कुछ एप्लीकेशन को इसके अंदर यूज नहीं कर सकते हैं। तो एज अपनी अगर आपको सारे एप्लीकेशन को यूज करना है तो एज आप ज़्यादा ही डालें, ठीक है। उसके बाद में जेंडर सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके से मेल आ जाएगी। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर भी डालने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अपना यहाँ पर कोई भी पासवर्ड बना लेंगे। तो चलिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं कोई भी एक पासवर्ड यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया है। आपको एक बात को यहाँ पर ध्यान रखना है, जैसे कि कैपिटल अक्षर डालना है, स्मॉल अक्षर डालना है, इनकी छोटे बड़े अक्षर डालना है, जैसे कि एट द रेट उनमें से एक अक्षर ले लेना है। इसी के साथ में 1 2 3 जो भी होते हैं वो आपको यहाँ पर सब कुछ मिक्सिंग करके तभी आपको एक पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे और आप इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे, I am yes, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आपकी मेल आईडी यही है तो हाँ यही है, हम यस पर सिंपली क्लिक कर देंगे। उसके बाद में फिर ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, I agree पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही आप I agree पर सिंपली क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर सर्विसेज आ जाएंगी और आपकी जो आईडी है उसी आईडी से आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे फिर उसके बाद में, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लॉगिन हो जाता हूँ। तो देख सकते हैं हम न्यू आईडी से यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। उसके बाद में अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड करते हैं तो बहुत ही ईजिली तरीके से वो एप्लीकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे कि मैं इस एप्लीकेशन को यहाँ पर डाउनलोड कर रहा हूँ, आप देख पा रहे हैं, और ये एप्लीकेशन बहुत ही आराम से यहाँ पर तेज़ी से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देख पा रहे हैं कितनी फास्ट ये काम कर रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।